तो लगभग पाँच लाख से लेके सवा पाँच लाख के अराउंड जो है कॉस्ट आती है इन दोनों गाड़ियों की। Welcome back to another video. Hello guys, this is Rahul Jain from Jain motor jeep. So दोस्तों स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो के अंदर। तो दो नई ब्लैक बीस्ट रेडी हो चुकी हैं, अलग अलग स्टेट में जा रही हैं। भाई वीडियो पूरा जरूर देखें, वीडियो आप पूरा देखोगे तो कुछ ना कुछ नॉलेज आपको मिलेगा ही। तो वीडियो एंड तक देखना जरूरी है, जिसने गाड़ी लेना है उसके लिए भी, और जिसने गाड़ी नहीं लेना भी तो फ्यूचर में कभी भी प्लान बन सकता है। और भाई जो नए फ्रेंड हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, फिर ही आपको ऐसी शानदार गाड़ियों का वीडियो देखने को मिलेगा। और फेसबुक इंस्टाग्राम पे हमारे लाइव स्ट्रीम आते ही रहते हैं, बाकी रील्स फोटोज हमारे वहां पे शेयर होते हैं, तो वहां पे भी जरूर फॉलो करें। तो बात करते हैं सबसे पहले इन दोनों गाड़ियों की ऑनरशिप डिटेल के बारे में। फर्स्ट गाड़ी दोस्तों, ये गाड़ी हमने बना के दिया है मिस्टर सेल्वर्ट जी, जो कि हैं बाली साउथ गोवा, गोवा से। तो इन्होंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था और आज उनकी चॉइस के ऊपर गोवा रजिस्ट्रेशन के साथ ये गाड़ी रेडी हो चुका है। तो गोवा में ये गाड़ी जा रहा है, तो इसलिए गोवा रजिस्ट्रेशन के साथ ही हमने गाड़ी उनको बना के दिया है। और बात करते हैं दूसरी गाड़ी, तो ये गाड़ी भाई हमने बना के दिया है मिस्टर लोकेंद्र जी, जो कि हैं जयपुर राजस्थान से। तो राजस्थान नंबर में ही ये गाड़ी बना के दिया है ताकि फ्यूचर में किसी कस्टमर को हमारे प्रॉब्लम ना आए। पेपर वर्क पूरा कंप्लीट करके देते हैं दोस्तों। जिस स्टेट का कस्टमर हो लगभग उसी स्टेट के नंबर के साथ ही हम गाड़ियां देते हैं, बट उसके लिए कस्टमर का बजट होना चाहिए, क्योंकि हर स्टेट का अलग-अलग चार्ज होता है। कोई स्टेट का चार्ज ज़्यादा पड़ता है हमें, तो फिर आपको बता दिया जाता है। जब आपने गाड़ी बुक कर दिया, आपने बुक करने के बाद आपने एडवांस डाल दिया, एडवांस डालने के बाद हम जो है हमारे एजेंट के थ्रू बात करते हैं सारी, फिर आपको चार्ज बता देते हैं भी हाँ इस स्टेट की गाड़ी का भाई इतना चार्ज लगेगा। फिर आप एग्री होते हो तो आपको उस स्टेट के नंबर के साथ गाड़ी हम प्रोवाइड करवा देते हैं, नहीं तो फिर आरजे नंबर के साथ या पंजाब नंबर के साथ हम एनओसी के साथ गाड़ी देते हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स कंफ्यूज होते हैं, मैं हर बार बोलता हूं जो चार्ज हम लेते हैं वो सिर्फ स्टेट के नंबर का लेते हैं। ट्रांसफर चार्ज, इंश्योरेंस चार्ज, उसका एक्स्ट्रा चार्ज आपको पे करना पड़ेगा अगर आप फ्यूचर में गाड़ी लेते हो, क्योंकि देखो इंश्योरेंस और ट्रांसफर हम इंक्लूडिंग करेंगे तो गाड़ी का बजट बढ़ जाएगा, फिर कस्टमर को लगेगा कि भाई बहुत कॉस्टली होती हैं गाड़ियां। तो ऐसी बात नहीं है, सभी चीज का जो भार है ना, जैसे आप वो गाड़ी के ऊपर ही पड़ना है, अगर आप जो जो चीजें ऐड करोगे उसके अकॉर्डिंग ही गाड़ी का प्राइस आएगा। जैसे इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस लगभग दस हजार रुपए के करीब होता है, और ट्रांसफर चार्ज जो होता है ना दोस्तों वो स्टेट के अकॉर्डिंग होता है। मैं मान के चलो आपको बोल दूं हाँ सर दस हजार रुपए में ट्रांसफर करवा देंगे, लग मेरा पंद्रह हजार जाए या बीस हजार जाए, तो इसीलिए हम जो ट्रांसफर चार्जेस है वो इंक्लूडिंग नहीं करते, वो मौके पर ही पता चलता है ट्रांसफर चार्ज कितना पड़ता है। सबसे सस्ता जो चार्ज है जो ट्रांसफर का है वो है यानी कि अगर आप उसी स्टेट यानी कि मान के चलो जैसे पंजाब में हो आप और पंजाब में ही ट्रांसफ़र करवा रहे हो तो बहुत कम चार्ज लगता है, और अगर आप कर्नाटका में हो और कर्नाटका में ट्रांसफ़र करवा रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा चार्ज लगता है। तो वो चीज़ होती है, जैसी स्टेट वैसा चार्ज होता है, उसके अकॉर्डिंग ही हमें चलना पड़ता है। तो ये चीज़ के लिए आप कंफ्यूज मत हों। दूसरी बात, ट्रांसपोर्टेशन। जब हम गाड़ियां भेजते हैं ना आपके पास दोस्तों, तो कई लोग कंफ्यूज होते हैं, सर ट्रांसपोर्टेशन आप कैसे करते हो या इंक्लूडिंग होता है या नहीं होता है। ट्रांसपोर्टेशन दो या तीन तरह की प्रक्रिया होती है उसकी। जैसे आप ट्रोलर में लेके जाते हो, जो बड़ी ट्रांसपोर्टेशन है उसके साथ लेके जाते हो तो थोड़ा चार्ज कम लगता है, लेकिन जो गाड़ी है वो उनके अकॉर्डिंग होता है, दस दिन में भी पहुंच सकता है, बीस दिन में भी पहुंच सकता है। अगर आप चार्ज ज़्यादा लगाते हो तो मिनी लॉरी से हम भेज सकते हैं। मिनी लॉरी में क्या होता है, गाड़ी पूरा सेफली तरीके से जाता है और आप इजीली यानी कि उसको दो या तीन दिन में अपने घर पे पा सकते हो। लेकिन वो facility यहाँ के नज़दीक एरिया, जैसे हम mandidabwali, डिस्ट्रिक्ट सिरसा, हरियाणा और बठिंडा के पास ही हम रहते हैं, तो वहाँ से जो लोकल एरिया होता है, जैसे हज़ार किलोमीटर हो गया, बारह सौ किलोमीटर होगा, तो वहाँ के लिए लॉरी बेस्ट है। और अगर आप जैसे बेंगलोर या फिर केरला या कर्नाटका या फिर इस साइड तमिलनाडु की साइड हो तो फिर वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए जो गाड़ी है हम तकरीबन तो जो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ही भेजते हैं, बट कोई कस्टमर को जल्दी चाहिए होती है तो फिर वो मिनी लॉरी या मिनी कैंटर से आप बोल सकते हो, मिनी लॉरी से हम भेज देते हैं। तो सेल्वर्ट जी की गाड़ी के बारे में बात करें तो गाड़ी सिंपल सोबर, जो हमारा पहले लुक चलता था, आज से लगभग आठ से नौ साल पहले इस ग्रिल का ट्रेंड था। ये ग्रिल काफी ग्रिल्स हमने बनाई थी। फिर उसके बाद एंग्री बर्ड ग्रिल जो है इस गाड़ी का, इसका क्रेज आ गया। फिर उसके बाद जो क्रेज आया ग्लैडिएटर ग्रिल का, वो है ये गाड़ी का ग्रिल। तो तीनों ग्रिल आज आपको इकट्ठी देखने को मिल गई। तो ये ग्रिल जो है वो बहुत पुरानी है, बट कई लोगों की चॉइस अभी भी इस ग्रिल के ऊपर ही आती है, क्योंकि इसमें जो हेडलाइट्स है ना वो स्क्वायर हैं, तो स्क्वायर हेडलाइट्स कईयों को ज़्यादा पसंद होते हैं, तो ज़्यादा जो है इस टाइप ग्रिल है वो लगवा लेते हैं। बॉनेट आपने देख लिया, वो ऊपर जो है विंडशील्ड है वो सारी जो आज भी वही चलती है, पहले जो चलती थी, बस ग्रिल का डिफरेंस आया। बम्पर उन्होंने आज की यानी कि लुक के हिसाब से तो इन्होंने लगाया है मुस्ताज बम्पर, नहीं तो यहाँ पे स्क्वायर बम्पर लगा के दो लाइट ऊपर और चार लाइट नीचे, जो हमारा पहले का ट्रेंड चल रहा था उसके अकॉर्डिंग ही बनाते थे, लेकिन इसमें बम्पर का चेंज हो गया है। और साइड फेंडर जो लगवाए हैं उन्होंने आयरन के लगवाए हैं। ये फेंडर्स का बेनिफिट कब है, जब आप मॉन्स्टर टायर लगवाते हो तब ये फेंडर जो है टच भी करेंगे तो टूटेंगे नहीं। हालांकि जो वो प्लास्टिक वाले फेंडर है ना, वो अगर आप मिनी मॉन्स्टर टायर लगवाते हो या मॉन्स्टर टायर लगवाते हो तो वो जंपर वगैरह पे साथ में टायर लग गया तो वो थोड़ा टूट सकते हैं। लेकिन ये जो भाई कॉस्टली भी बहुत पड़ते हैं, जैसे इसको प्रॉपर डाई से हैंडमेड बनाना पड़ता है तो इसका जो चार्ज है वो एक्स्ट्रा पड़ता है, उसका कोई चार्ज नहीं है, वो हम बेस मॉडल में लगा के देते हैं। तो बात करते हैं कुछ इंटीरियर वर्क की। तो इंटीरियर वर्क दोस्तों इसमें ब्लैक सीट्स और ब्लैक कंसोल और ब्लैक ही मैटिंग की गई है। बाकी इसके अंदर साइड फेसिंग सीट लगाई गई है और पूरा सिंपल सोबर गाड़ी अंदर से भी किया गया है रेडी। और पीछे भी आयरन के फेंडर लगाए हैं, जब आगे आयरन के हो तो पीछे भी आयरन के ही अच्छे लगते हैं। तो ये चीज होती है भाई। रियर डोर जो साइड फेसिंग वाली गाड़ी होती है, सीट्स वाली गाड़ी होती है, उसमें रियर डोर कंपलसरी है, क्योंकि आगे से वो बैठेगा, क्योंकि बूफर वगैरह भी लग जाता है अंदर बीच में, तो फिर आगे से एंट्रेंस थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, तो पीछे से एंट्रेंस ही होती है। तो फिर पीछे रियर डोर लगा दिया है, और व्हील सिंगल लगवा लिया है उन्होंने, और बोलेरो की टॉप मॉडल की लाइट उन्होंने लगवाई है। बाकी आपने देख लिया, लुक सिंपल सोबर ही रखा गया है। जबकि लोकेंद्र जी ने फिफ्थ टायर लगवाया है, लाइट्स इन्होंने भी बोलेरो की वाली मांगी थी टॉप मॉडल की, तो वो लगा के दे दी हैं, और रियर डोर इस गाड़ी में भी है साइड फेसिंग सीट्स के साथ। तो ये चीज होती है भाई। साइडों में मैंने आपको बता दिया कि इसमें जो प्लास्टिक के फेंडर, फाइबर के फेंडर लगाए गए हैं, हालांकि उसके अंदर आयरन के फेंडर लगाए हैं। तो इसके अंदर जो सीट्स है, इंटीरियर है, वो टोटल ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन दिया गया है। और पीछे भी आप देखो बार पाइप वगैरह सारा कुछ जो है वो रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन में रेडी किया है। तो ये दोनों गाड़ियां आज रेडी हो चुकी हैं सस्पेंशन सिस्टम के साथ। बजट मैंने आपको बताया है, अगर आप इस टाइप की गाड़ी लेते हो, जैसे सस्पेंशन सिस्टम हो गया, पीछे रियर डोर हो गया, लाइटिंग हो गया, एलईडी वर्क हो गया, इस टाइप के साथ लेते हो तो लगभग पाँच लाख से लेके सवा पाँच लाख के अराउंड जो है कॉस्ट आती है इन दोनों गाड़ियों के अराउंड, मैंने आपको बता दिया। उसके बाद जैसे इंश्योरेंस हो गया, ट्रांसफर हो गया, या अपने स्टेट का नंबर आप लेते हो तो वो फिर एक्स्ट्रा में चला जाता है। अगर आप बेस मॉडल गाड़ी लेते हो तो फिर आपको चार लाख पचास हजार रुपये, उसमें भी आपको सिर्फ एनओसी मिलेगा, ट्रांसफर खर्चा आपका होगा, इंश्योरेंस का चार्ज आपका होगा, बस power steering, power brake, power clutch के साथ गाड़ी रेडी हो जाएगा। बेस मॉडल गाड़ी, कोई भी एक्स्ट्रा फीचर उसके अंदर नहीं होगा। बाकी भाई मैं आपको सजेस्ट नहीं करता कि बिल्कुल ही बेस मॉडल बनवाओ, कुछ ना कुछ लग्जरी फीचर हो तो ही मजा आता है गाड़ी चलाने का, ड्राइव करने का, रखने का। लोगों के अंदर तभी क्रेज बनता है अगर आपके पास अच्छा एक Modified Jeep हो, पूरा एलईडी वर्क किया हो, अच्छे टायर लगे हो, अच्छा इसके अंदर सस्पेंशन सिस्टम वगैरह लगा हो, म्यूजिक सिस्टम लगा हो, तो ये चीजें होनी जरूरी है आज की डेट में। अगर आप एक गाड़ी ले रहे हो, बजट आपको चाहिए मिनिमम पाँच लाख रुपए अगर आप एक अच्छा Modified Jeep लेना चाहते हो। अगर हाँ ठीक है, अगर आपका बजट कम है, मान के चलो तीन साढ़े तीन लाख रुपए है, तो फिर आप कोई भी सेकंड हैंड गाड़ी ले सकते हो। हमारे पास वैसा कोई गाड़ी नहीं है। मिनिमम रेट चार लाख पचास हजार रुपए। और इस टाइप की गाड़ियां दोनों गाड़ियों में जैसे फीचर्स लगाए हैं, लगभग आप इस दोनों गाड़ियों को लेना चाहते हो तो पांच लाख से लेके सवा पांच लाख तक आपका जो बजट आ जाएगा। पूरा एक्यूरेट बजट आपको बन जाएगा। हमारे WhatsApp number eight one double nine zero six double one six one पर यहाँ पे आप कॉल करें, व्हाट्सअप करें, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा हमारी मैनेजमेंट टीम की तरफ से। बाकी Jain Motor's Jeep को आपने बहुत सारा प्यार दिया है, अपना ऐसा ही सपोर्ट बनाए रखें। मिलते हैं जल्दी ही कुछ और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।